ग्लोबल मिलेट सम्मेलन का प्रधान मंत्री मोधी ने उद्गाचन क्या है? प्रधान मंत्री मोधी संबोधित कर रहे हैं? पहली बार मिलेट्स पैदा करने वाले धाई करोड छोटे किसानों की किसी सरकार ने इतनी बड़ी मात्रा में सुध ली है जब मिलेट्स स्री अन्न का मार्केट बढ़ेगा तो इन धाई करोड छोटे किसानों की आई बढ़ेगी इससे ग्रामेड अर्थववस्था को भी बहुत लाब मिलेगा प्रोसेस और पैकेज फूड आइटम्स के जरिये मिलेट्स अब स्टोर्स और मार्केट तक पहुँच रहा है पिछले कुछ वर्सों में ही देश में स्री अन्न पर काम करने वाले पान सो से ज़्यादा स्टार्टर भी बने हैं बड़ी संख्या में एप्योज इस दिशा में आगे आ रहे हैं स्वयम सहायता समूओं के जरिये महिलाएं भी मिलेट्स के उत्पाद बना रही है गाउं से निकल कर ये प्रोडक्स मॉल और सूपर मार्केट तक पहुँच रहे हैं यानि देश में एक पूरी सप्लाई चेन विक्सित हो रही है इससे युवाओं को रोजगार भी मिल रहा है और छोटे किसानों के भी बहुत बड़ी मदद हो रही है साथियो भारत इस समय जी ट्वेंटी का प्रसिडेंट भी है भारत का मोटो है वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर पूरे विश्व को एक परिवार मानने की ये भावना इंटरनेशनल मिलेटियर में भी जलकती है विश्व के प्रती कर्तव्य भावना और मानवता की सेवा का संकल्प सदेव भारत के मन में रहा है आप देखिए जब हम योग को लेकर आगे बढ़े तो हमने ये भी सुनिशित किया कि अंतर राष्टिय योग दिवस के जरिये पूरे विश्व को उसका लाब मिले मुझे खुशी है कि आज दुनिया के सो से जादा देशों में योग को अधिकृत रूप से बढ़ावा मिल रहा है आज दुनिया के तीस से जादा देश आयुरुवेद को भी मानेता दे चुके हैं इंट्रनेस्टर सोलर एलाइंस के रूप में आज भारत का ये प्रयाव सस्टेनबल प्लेनेट के लिए एक प्रभावी मंच का काम कर रहा है और ये भी भारत के लिए खुशी की बात है कि आईसा से भी सो से ज़्यादा देश जुड़ चुके हैं आज चाएं लाइप मिशन की अगवाई हो क्लाइमेट चेंज से जुड़े लक्षों को समय से पहले हासिल करना हो हम अपनी विरासत से प्रेणा लेते हैं समाज में बडलाव को शुरू करते हैं और उसे विश्व कल्यान की भावना तक ले कर जाते हैं और यही आज भारत के मिलेट मूमेट में भी दिख रहा है स्री अन्न सदियों से भारत में जीवन शैली का हिस्सा रहा है अलग-अलग खेत्रों में जवार, बाजरा, रागी, सामा, कांगनी, चीना, कॉंदो, कुटकी, कुट्टू जैसे कितने ही स्री अन्न भारत में प्रचलद में है हम स्री अन्न से जुड़ी अपनी क्रशी पधतियों को, अपने अनुभवों को विश्व के साथ साजा करना चाहते हैं हम विश्व के पास जो नया है, दूसरे देशों के पास विशेस्ताएं हैं, उसे भी सिखना चाहते हैं सिखने का भी हमारा इरादा है, इसलिए जिन मित्र देशों के अग्रिकल्चर मिनिस्टर यहां उपस्तित है मैं उन से विशेज आगर है कि हम इस दिशा में एक स्टेबल मेकनिजम डेवलप करें इस मेकनिजम से आगे चल कर, फिल से लेकर मार्केट तक, एक देश से दूसरे देश तक, एक नई सप्लाइचेन विक्सित हो, यह हम सब की साजा जिम्मेदारी है साथियो, आज इस मंच पर मैं मिलेट्स की एक और ताकत पर जोड देना चाहता हूँ मिलेट्स की यह ताकत है इसका क्लाइमेट रेजिलियन्स होना बहुत एड़वर्स क्लाइमेटिक कंडिशन में भी मिलेट्स का आसानी से उत्पादन हो जाता है इसकी पैदावर में अपेख्षा कृत पानी भी कम लगता है जिससे वाटर क्राइसिस वाली जगहों के लिए एक पसंदीदा फसल बन जाती है आप सब जानकार लोग जानते हैं कि मिलेट्स के बड़ी खुबी यह है कि इसे केमिकल के बिना भी प्राकृतिक तरीके से उगाया जा सकता है यानि मिलेट्स मानव और मिट्टी दोनों के स्वास्त को सुरक्षित रखने की गारंटी देता है साथियो जब हम फूड सिकूरिटी के बात करते हैं तो हम जानते हैं कि आज दुनिया दो तरह की चुनोतियों से जूज रही है एक तरफ ग्लोबल साउथ है जो अपने गरीबों की फूड सिकूरिटी को लेकर चिंतित है दूसरी तरफ ग्लोबल नौक का हिस्सा है जहां फूड हैबिट से जूड़ी बिमारियों एक बड़ी समस्या बनते जा रहे हैं यहां खराब पोर्षन एक बहुत बड़ा चलेंज है यानि एक तरफ फूड सिकूरिटी की समस्या तो दूसरी तरफ फूड हैबिट्स की परेशानी दोनों ही जगहों पर इस बात को लेकर चिन्ता जताई जा रही है कि पैदावर के लिए भारी मात्रा में केमिकल इस्तेमाल हो रहा है लेकिन स्री अन्न ऐसी हर समस्या का भी समाधान देते है जादा तर मिलेट्स को उगाना आसान होता है इसमें खर्ज भी बहुत काम होता है और दूसरी फसों की दोल नाम है यह जल्दी त्यार भी हो जाता है इनमें पोशन तो ज़्यादा होता ही है साथी स्वाद में भी पिशिष्ट होते हैं ग्लोबल फूड सिकुरिटी के लिए संगर्स कर रहे विश्वबैं स्री अन्न बहुत बड़ी सोगात की तरह है इसी तरह स्री अन्न से फूड हैबिट्स की समस्या भी ठीक हो सकती है हाई फाइबर वाले इन फूड्स को शरीर और सहत के लिए बहुत फायदेमन माना गया है इनसे लाइफटाइल रिलेटेड बिमारियों को रोकने में बड़ी मदद मिलती है यानि पर्सनल हेल्ट से लेकर ग्लोबल हेल्ट तक हमारी कई समस्याओं के हल में स्री अन्न से हम जुरूर रास्ता खोच सकते हैं साथियों मिलेट के छेत्र में काम करने के लिए हमारे सामने अभी अनंत संभावनाय मोजूद है आज भारत में नेशनल फूर बास्केट में स्री अन्न का योगदान केवल पाँच शे प्रतिशत है भारत के वैज्यानिकों को क्रिशिक शेत्र के जानकराव से मेरा आग्रह है कि हमें इससे बढ़ाने के लिए तेजी से काम करना होगा हमें हर साल के लिए एचिवेबल टारगेट सेक करने होगे देश ने फूर प्रोसेसिंग सेक्टर को बुष देने के लिए पी एलाइ स्किम भी शुरू की है इसका जादा से जादा लाप मिलेट सेक्टर को मिले जादा से जादा कमपनियां मिलेट प्रोडक्ट बनाने के लिए आ गया है इस दिशा को इस सपने को सिद्ध करना हमें सुनिसित करना होगा कई राज्यों ने अपने हाँ पीडियस सिस्टिम में स्री अन्न को शामिल किया है दूसरे राज्यों में भी इस तरह के प्रयाश शुरूप किये जा सकते है मिड्ड मिल्बे भी स्री अन्न को शामिल करके हम बच्चों को अच्छा पोशन दे सकते है खाने में नया स्वाद और विवित्ता जोड सकते है मुझे भी स्वास है इन सभी बिंदों पर इस कॉन्फरेंस में विस्तार से चर्चा होगी और उन्हें इंप्लिमेंट करने का रूर में भी तैयार किया जाएगा हमारे अन्न दाता के और हम सब के साजा प्रयासों से स्री अन्न भारत की और विश्व की सम्रुद्व में नई चमक जोड़ेगा इसी कामना के साथ आप सभी का मैं रुदय से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और हमारे दोनों देशों के राष्टाज्यक्षों ने समय निकाल कर कि हमें जो संदेज बेजा उन दोनों का भी मैं रुदय से आप हाड व्यक्त करता हूं